आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। पीटी 2022 का देखिए एग्जाम हुआ 15-16 अक्टूबर को और कल उसकी आंसर की ऑफिशियल आ गई और मुझे पूरा विश्वास है कि अब तक आपने उसके आंसर की से अपना ओरिजिनल आंसर शीट मैच करा लिया होगा और आप कॉन्फिडेंट होंगे कि 78 क्वेश्चन सही हो रहे हैं, उन्यासी, अस्सी, इक्यासी, कितने क्वेश्चन आखिरकार सही हो रहे हैं। इस बात का अंदाजा अब आमतौर पर सबको हो गया होगा। तो अब जो बात मैं कहने वाला हूँ उसको हो सकता है कुछ लोगों को बुरी लगेगी, कुछ लोगों को अच्छी लगेगी। हर आदमी का अपना अपना मानना है। देखिए मैं सबको सेटिस्फाई कर नहीं सकता ना, मैं यहाँ सबको सेटिस्फाई करने बैठा हूँ। हाँ, मेरी बात आपको समझ में आएगी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। देखिए मैं बताऊँ, चार शिफ्ट में पेपर हुए हैं, क्लियर सा रखिए, इसमें कोई दो डाउट नहीं। अधिकतर लोगों के मार्क्स, जिनके मार्क्स 70 से 80 के बीच में आ रहे हैं, जनरल ऑब्लिक ओबीसी, एग्जैक्टली याद रखिएगा, जनरल ओबीसी का पीईटी में कोई नंबर में अंतर नहीं रहेगा, सेम नंबर रहेगा। समझ रहे हैं ना, एकदम क्लियर कट आउट रखिए। पीईटी के एग्जाम का जब भी कोई वो शॉर्ट लिस्टिंग होगी तो याद रखिए उसमें जनरल ओबीसी की बराबर शॉर्ट लिस्टिंग होगी, कोई कम ज़्यादा नहीं होगी शॉर्ट लिस्टिंग में, ठीक है। लेकिन एक क्लियर सा, किसी भी एग्जाम में अगर आपके मार्क्स 70 और 80 के बीच में है, 25 लाख लोगों ने एग्जाम दिया था, क्लियर है, इस 25 लाख लोगों में अगर आपके मार्क्स 70 से 80 के बीच मान हैं और वैकेंसी 3000 प्लस हैं, 3000 या उससे ज़्यादा हैं, तो आप अपने आप को मान के चलिएगा कि आपकी उसमें शॉर्ट लिस्टिंग होगी। पूरे चांसेस हैं कि आपकी उसमें शॉर्ट लिस्टिंग होगी अगर आप जनरल ओबीसी कैटेगरी के हैं। आप फॉर श्योर तो नहीं कह सकते, लेकिन 90% आपका उसमें हो जाएगा। अगर आपका 85 प्लस मार्क्स है, 85 से ऊपर कितना भी है, तो चाहे 10 वैकेंसी भी आएंगी, चाहे 20 वैकेंसी भी आएंगी, चाहे 100 वैकेंसी भी आएंगी, आपकी शॉर्टलिस्टिंग होगी। मैं आपको मार्क्स वाइज बता रहा हूँ। अगर आप जनरल हो चाहे जो भी हो, लेकिन अगर आपके 85 प्लस नंबर हैं, 85 या उससे ज़्यादा नंबर हैं, और अब आप में से 85 नंबर किसके आते हैं, सबके आते हैं, है ना, बिल्कुल परेशान मत होइए, सबके आते हैं। मैंने आपको चैलेंज भी दिया था कि इक्यासी से ज़्यादा ला के दिखाइए, ठीक है, शायद और बहुतों के होंगे, एक दो नहीं बहुत सारे लोग। देखिए 25 लाख में से एक दो लाख जन्म ही होते हैं। 85 नंबर से ज़्यादा हैं तो उनकी हर जगह शॉर्ट लिस्टिंग होगी, इस बात की पूरी गारंटी है। और जब किसी के 85 नंबर आते हैं ना तो कॉन्फिडेंस अंदर मन से आता है, बाई हार्ट आता है, तो वो हमेशा खुश रहेंगे। जिनके 70 से 80 है उनकी शॉर्ट लिस्टिंग आमतौर पे तब होगी जब 3000 प्लस वैकेंसी रहेंगी। सच यही है, बाकी का आप मुझे गरियाते रहिए, किसी को कोसते रहिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सच यही है कि अगर आपके मार्क्स 80 से ऊपर हैं तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस रहेगा। अगर आपके मार्क्स 70 से 80 के बीच में हैं तो आप थोड़े से कम कॉन्फिडेंस, लेकिन फिर भी अपने आप को सही मानिएगा, आपने काफ़ी मेहनत की और आपके अच्छे नंबर आए। अगर आपके मार्क्स पैंसठ से सत्तर के बीच में हैं और आप क्या हैं, एससी कैटेगरी के हैं, साठ से मान लीजिए साठ से सत्तर के बीच में, तो भी आपकी शॉर्टलिस्टिंग होगी एससी कैटेगरी की। एसटी कैटेगरी वाले भी याद रखिए साठ से सत्तर के बीच में आपके मार्क्स हैं तो तीन हज़ार प्लस वैकेंसी कहीं पे भी होगी तो आपकी शॉर्टलिस्टिंग होगी। ये ये सच है, तीन हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी रहेगी तब शॉर्टलिस्टिंग होगी। जैसे देखिए क्लर्क की वैकेंसी आई है, एडेड गवर्नमेंट के एडेड कॉलेज में क्लर्क की वैकेंसी आई, जाहिर सी बात है दस से बारह हज़ार उसमें वैकेंसी रहेगी, तो कंफर्मेशन है अगर दस हज़ार से ज़्यादा पोस्टें आ रही हैं तो ये निश्चित है कि वो पैंसठ प्लस वालों को बुला लेगा, ये कंफर्म है। अगर पाँच से सात हज़ार वैकेंसी आई तो सत्तर से अस्सी नंबर वालों को बुला लेगा, ठीक है, जनरल और ओबीसी का। अगर आप एससी कैटेगरी में साठ से सत्तर हैं, साठ से ऊपर मार्क्स हैं आपके, तो आपके चांसेस हैं अच्छे होने के। सिक्सटी प्लस आप इसको करिए, सेवेंटी मत करिए, सिक्सटी प्लस मार्क्स हैं अगर आपके एससी और एसटी कैटेगरी में तो आपकी शॉर्टलिस्टिंग होगी जब भी कभी तीन हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी आएगी। अगर आप डिफेंस के कैंडिडेट हैं या फिर आप फिजिकली वो कह सकते हैं दिव्यांग में आते हैं, तो आप निश्चिंत रहिए, आपका पचपन से साठ भी रहेगा तो आपकी कहीं ना कहीं शॉर्टलिस्टिंग होगी, इस बात की रहती है गारंटी, ठीक है। अगर आप डिफेंस में हैं, चाहे आप आ, आ, वो हों दिव्यांग हों, तो आपका इस रेंज में रहेगा। और जहाँ भी एक्स आर्मी का कोटा रहता है उनको भी बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं, उनके नंबर इसी रेंज में रहेंगे पचपन से साठ में। ये कब रहेगा? जब तीन हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी रहेगी, सच यही है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, जेन्युइनली कमेंट करिएगा। अब आपने आंसर की मैच करा ली, मैच कराने के बाद अब आप मुझे सिर्फ इतना बताइए कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, सिर्फ कमेंट बॉक्स में, और कुछ मत लिखिएगा, ठीक है। अब इसमें यह भी मैं बता दूं, जिन लोगों के मार्क्स साठ से कम होंगे वो मुझे गरिया रहे होंगे, कोई दो राय नहीं, उसमें होना भी चाहिए भाई। देखिए मेरे अगर पचास आए होंगे तो मैं हमेशा यही चाहूँगा कि यार पचास वाले की हर जगह शॉर्ट लिस्टिंग होगी, और कोई भी आदमी अगर ये बोलेगा पचास वाला शॉर्ट लिस्ट नहीं होगा तो मैं उसको गरियाऊँगा। ये जेन्युइन सा है, इसमें कोई बुरी बात भी नहीं है ना, मुझे इसमें बुरा कोई लगता है, ठीक है। आप सिर्फ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कितने लोगों के इस रेंज में आ रहे हैं तत्काल, ठीक। Thank you so much. और हाँ, इसके थ्रू ऐसा माना जा रहा है कि बहुत सारी वैकेंसियाँ, सबसे पहले तो एडेड में जो क्लर्क की हैं उसमें बहुत वैकेंसियाँ हैं, ठीक है। और हाँ, अब मैं आप में से बहुतों से रिक्वेस्ट यही करूँगा, जैसे कभी भी जूनियर असिस्टेंट की नहीं भरनी चाहिए, ठीक है। अगर आप थोड़े भी कैपेबल, आपकी कहीं नौकरी लग रही है, जैसे ये सब एग्ज़ाम नहीं देने चाहिए। अगर आपको कहीं जॉब है तो आप ये सारे एग्ज़ाम मत दीजिए, एग्ज़ाम अच्छे दीजिए, किसी की सीट मत खाइए, मैं बस यही कहूँगा। मैं खुद को भी यही कहता हूँ, मैं अब आपको भी यही कहूँगा, ठीक है। आज के बाद से मेरी भी यही पॉलिसी है। और कमेंट बॉक्स में अपने मार्क्स को कमेंट करिए। Thank you so much.